प्री जात्रो बही खाता लेखा कर्म कच्छा बार भी अध्याय बारा में हम अध्यान करेंगे यहार रोकण, प्रबा, बिवरण तो जैसा कि इस परष्ट है रोकण, प्रबा, और बिवरण रोकण, रोकण से मतलब होता है कैस अब यहाँ पर कैस जो है वो बैंक में भी हो सकता है, हस्तस्त लोकण भी हो सकता है, या ऐसी संपत्यां जो सीगर ही रोकण में परिवर्तित हो जाएं, जिसे डिपाजट बगारा बैंक में जो जमा है या ऐसी प्रितिबूतियां जो बहुत सीग्रितां के साथ से एसर बगेरा जो कि बहुत सीग्री ही रोकड मैं परीवर्थित हो जाते हैं एक ब्यावसाय में जासा कि हम जानते हैं कि रोकर जो है ब्यावसाय में एक मातपूर्ण स्थान रखता है जिस प्रकार से एक मनुष्य के शरीर में रखत दौडता है ठीक उसी प्रकार से रोकर जो है ब्यावसाय का क्या होता है जीवन रखत होता है अब यहाँ पर ब्यावसाय में जो रोकण की एस्तिति में क्या होते हैं समय समय पर परिवर्तन होते हैं। कि एक ब्यावसाय को संचालित करने का मुख्श जो स्त्रोत होता है। वो रोकड होता है, रोकड यहाँ पर जो है, कैस भी हो सकता है, बैंक में भी हो सकता है, या ऐसी कैस तुल्य, अर्था जिनको हम सीगरता से रोकड में परिवर्ते कर सकते हैं, वो रोकड आती है, तो यहाँ पर जो है, ब्याउसाय में रोकड की जो इस्तिती होती है, कभी ब् देखोता कभी नहीं होता है तो यह एक प्रकार का क्या होता रहता है परिवर्तन रोकल की इस्तिति का क्या होता रहता है परिवर्तन होता रहता है तो इसके लिए जो है विशेश बिवरण बनाते हैं अब दूसरा सब्द जो इसमें प्रवाव है प्रवाव क्या है यह अर्थ रोकल के आने की इस्थिति मतलब कहां से किस पकार किन मदों से दों मदों में कैस जा रहा है और मतलब तो यहां रोकल प्रवा बिव्रma था कैस फ्लो इस्टेट्मेंट तो रोकल का आना और रोकल का जाना यह हमें क्या बताता है ब्यवसाय में रोकल के प्रवाह के बारे में जानकारी प्रदान करता है और यह जो बनाए जाता है वो कहलाता है रोकल प्रवाह विब्रण तो परिवासा दी है यहां पर कि रोकल प्रवाह विब्रण एक ऐसा विब्रण है ज हम रोकड तुल्य अल्पकालीन प्रतिभूतियों से है अर्थात कैस इन हैंड कैसे बैंक और ऐसा तुल्य अल्पकालीन जो प्रतिभूतियां जो सिग्री रोकड में परिवर्तित हो जाएंगे वो भी रोकड के अंतरगत आती है जो कि दिया हुआ हस्तास रोकड बैंक में रो है रोकलण के अंतरगत और अब यहाह पर जो है प्रभाव य बावा का अर्थ है वह रोकलण के व्यावसाय में आने वाद जाने से होता है तो यह रहा रोकलण प्रभाव विव्रण और हम देखते हैं यहां पर टीवलकल नका जो प्रभाव है वह इसके आने का और जाने का यह व्यावसाय होगे आपका यहाँ पर जो है तो रोकल के जो प्रियोग है रफात किन किन मतों में हमने उसको प्रियोग किया तो ये कहलाता है रोकल का प्रवाह अर्थात किन स्रोतों से रोकल आ रही है और किन स्रोतों में रोकल जा रही है तो इस प्रकार से रोकल प्रवाह विवरन जो है एक ऐसा विवरन है जो ब्यवसाइक संस्था में एक निश्यत अउधी के अंतरकत अंदर बाहर रोकल की गती को दिखाता है अर्थात ये प्रगट करता है कि किन स्त्रोतों से ब्यावसाय ने रोकल अर्जित की अर्थात प्राप्त की और किन बदों पर रोकल का प्रयोग किया है इस प्रकार से रोकल का आगमन रोकल का स्त्रोत माना जाता है जहां से रोकल आ रही है वो क्या हो गए रोकल क रोकड के आगमन श्रोत हो गए फिर रोकड का जाना जो है वो रोकड का प्रियोग कहलाता है जहां भी हमने प्रियोग किया रोकड के मादर में से भुक्तान किया बेतन दिया या कच्छा माल खरीदा या अन्य किसी भी प्रकार के जो व्याय किये वो रोकड के जाने के क्या हो इसके जो देश हैं कि वह है नंबर एक रोकल की स्तितिका बिसलेज़न piesलें कि इसके माध्यम स्साइब गश्जय काम है या अधिक इसका मिल है नोकल के आगमन के स्षेर्म बर्ओकल के प्रियोग feminist के स्षेर्म को देखकर समझार जा सकता है एक संसता में रोकड की इस्स्थि प्रकार की है कम है या जादा रोकड प्रवा के माध्यं से जो है सका हम यह जान सकते हैं कि किन कारणों से कम है या किन कारणों से उसका बाहर गमन अधिक है तो इस बिसलेशन से हम यह समझ सकते हैं कि रोकल के आगमन के स्रोत किस प्रकार के हैं और रोकल का जो प्रियोग हो रहा है उसके स्रोत किस प्रकार के हैं तो इससे हम बिसलेशन कर सकते है दूसरा है रोकड नियोजन, इसके अंतरकत जो है रोकड का नियोजन किया जाता है, यदि संस्ता के पास रोकड आधिक्के में हैं, तो उसके बैकल्पिक प्रयोग के बारे में बिचार किया जाता है, यदि संस्ता के पास रोकड के अगमन के स्रोथ जादा है, रोकड जादा और यदि रोकड की कमी है तो उसको पूरा करने के लिए जो है मितवाई श्रोताओं से उसकी वेवस्था के लिए पूर्व नियोजन कर सकते हैं जबिश्रों और इसका बहिरगमन अदिक है तो ऐसी स्थिती में हम यहाँ ये देख सकते हैं जो हो रही है ज़ो आपकी रोकड जा रही है तो इसको हम वहां पर प्लानिंग कर सकते नियोजन कर सकते इसकी फिर नीतियों का निर्मान करते हैं फिर तरलता की जाच, रोकल प्रवा के माद्यम से जो है ब्यविन लेंदार है, बैंक एवं ब्यविन बित्ती है, संस्थाएं जो है ब्यविन को रिण देने के लिए उसकी तरलता की जाच करते हैं, अर्थात रोकल प्रवा के माद्यम से ये जैनकारी प्राप्त होती ही कि रो उस ब्यावसाय में लगाना चाहते हैं, विविन ने बैंकिंग और बित्ती संस्ता हैं जो उसको रिण देना चाहते हैं, उसकी तरलता की जाच कर सकते हैं कि उसकी बुक्तान शमता किस प्रकार की हैं, तरलता की जाच, फिर भावी रोकल बगाओ का अनुमान, एतिहासिक उसकों के अधार पर पुराने आकणों के अधार पर, रोकल प्रवाव विवर्ण के द्वारा जो है, रोकल के शुरोतों का इससे ज्यान हो जाता है, और उससे प्रवावित रोकल की राशी एवं समय की सूचना से भावी रोकल प्रवाव विवर्ण, जो है, हम पना सकते है ढखाब वर्च के शुरोग के आखण है उनकी अधार पर न हम भविष में अपना उप्रभा विवर्ण उसको रोकर प्रवार विवर्ण के जो उट्देश है इसके बाद दूसरा जो है वो कोश प्रबाः विवरंग ये क्या है कोश प्रबाः विवरंग जो है एक ऐसा विवरंग है जो दो चिठों की तिथियों के मद्ध बित्ती इस्तिति में होने बाले परिवर्तन को दर्शाता है कि कहां से प्राप्त और कहां गया विवरन के मात्यम से किस स्तुरोतों से व्यावसाय ने कोश या फंड प्राप्त किया है और इसका प्रयोग किस कोश या फंड में किया गया है ये कोसों या फंड से संबंदित जानकारी को बताता है कि कुन सुरोतों से कोस प्राप्त हुआ और किन सुरोतों से कोस या फंड की राशी का उपियोग किया गया है यहाँ पर जो कोस या फंड जो है उसका अतात पर जो किस्से है वो कारेशील पूंजी पूंजी के आए, ये चालू संपत्ती का चालू दायतों पर आधिक कारिशिल पूंजी को बताता है। कारिशिल पूंजी क्या कहलाती nuclear कारिशील पूजी जो चालू संपत्ती का चालू धयतकों पर आधिक कहें वह ते लुट कारिशील पुझी है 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 पूर्वधत व्याए है वह अलपकालिन बिनियोग सामिल है यह केला है चालू संपत्ति तो परिक्षा में पूचा जा सकता कि चालू संपत्ति से क्या सा है तो चालू संपत्ति वे संपत्ति है जैसे कि cash in hand, cash at bank, प्राप बिल हो गए, बिल से रिसीवल, डेबिटर से देंदार हो गए, इस टाक हो गया, prepaid expenses, पूर्वदत, व्याय, और अल्पकालिन बिनियोग, कम समय के लिए जो हमने राशी बिनियोग की हुई है, तो वो चालू संपत्ति, जबकि चालू दायत तो क्या है यह, इसमें आते हैं, लेंदार, क्रेडिटर्स, देविल, पेबिल, और बेंक, अधीविकर्स, ओबरड्राप्ट, अदत व्याय, आउटस्टेंडिंग एक्सपेंसेज, और अल्पकालिन दायत्व को सामिल करते हैं, तो चालू दायत्व क्या है, चालू दायत्व वे दायत्व हैं, जैसे की, लेंदार हो ग बेंक, ओबरड्राप्ट हो गया, दीविकर्स, आउटस्टेंडिंग एक्सपेंसेज, जो व्याय, अभी चुकाय जाने, इनका भुक्तान किया जाना बाकी है, ऐसे व्याय, जिनका भुक्तान किया जाना भी बाकी है, और अन्य, जो शार्टम पीरिट की लाइविल्टी हैं वो इसमें सम्मिलत होती है, अता किसी बेवहार के कारणा चालू संपत्ति वा चालू दायत्यों में परिवर्तन हो, तो कारे सील पूझी में भी परिवर्तन होगा, अर्थात कोष जो है, यहाँ पर प्रवाह होगा, तो यह कहलाता है कोष प्रवाह विबरन, अर्थात यहा बुष्ट प्रबाह विवरर्ण यहां पर एक उपक्रम में किसी ब्यवखार की खालु समपत्ति में ब्रद्धि वह चालु धायतों में कमी होती है तो यह क्या होता है कारिसील पूद्जी में ब्रद्धि होती है अब इसकी के विब्रेज जब हमारे पास चालू संपत्यों में कमी हो और चालू दायतों में ब्रद्धी हो अर्थात यहाँ पर लेंदार जादा हो बिल से जो हमारे भुक्तान करने हैं वो जादा है ओवरड्राफ्ट जादा है अधर्त व्याय हमारे जादा है और उसकी तु बर्किंग कैपिटेल कारी सिल पूंजी है वो काम होगी तो प्रभा का जो अर्थ है परिवर्तन से अर्थात ब्यावसाय में कोशों के आने वाद जाने से हैं तो उपियोकता अलहार पर हम देखते हैं जब किसी ब्यावसायक ब्यावार या लेंदेन के एक पक्षे में चालू समपत्तियां इस्थाई समपत्तियां जिनको हम कहेंगे या गैर चालू दायत जो है इस्थाई दायत तो क्या होते हैं प्रभावित होते हैं तो यह क्या है कोश प्रभा माना जाएगा जिसके कारण कोश जो है अर्थात कारे सिल पूंजी क्या होगी प्रभावित होगी तो इस प्रकार के जो ब्यवार का अध्यान जो है वो कोश प्रवार बिवरण में किया जाता है यह कहलाता है कोश प्रवार बिवरण अंतर हम देखते हैं रोकल प्रवार बिवरण में और कोश प्रवार बिवरण में अ चाशे नंबर एक रोकल प्रभाब जो है वह रोकल बर रोकल तुल्ले के अंतर प्रभाव अर बाय П्रभाव को एक निर्धारत अव्धी में दिखाता है जबकि कोच प्रभाब व्वरान जो है वो बित्ती वर्सों में हुए बित्ती इस्थिती के परिवर्तनों को दर्षाता है। जबकि ये लेखांकन के उपारजन आधार पर प्रगटी करता है। रोकल का प्रारंबिक वा अंतिम सेश को पताता है कि प्रारंबिक वा अंतिम सेश को नहीं बताता है। तो ये रोकल प्रारंबिक वा अंतिम सेश को नहीं बताता है। यदि कारिसील पूंजी में परिवर्तन होता है तो उससे क्यास है। तो कारिसील पूंजी में कमी या ब्रद्धी का नरधार करने के लिए कारिसील पूंजी में परिवर्तन की अनुसूची तैयार की जाती है। किन कारणों से कारिसील पूंजी में परिवर्तन यहां पर हो जाए। इस सूची के द्वारा एक त्रष्टी में चालू संपत्ति एवं चालू दायतों के मूले में हुए परिवर्तनों को समझा जा सकता है। इस सूची में संपत्यों एवं दायतों के मूल चालू वर्स के साथ साथ पिछले वर्स के भी दिखाए जाते हैं। इससे चालू वर्स की संपत्यों एवं दायतों के मूलियों में गद वर्स की तुल्ना में क्या परिवर्तन हुए हैं। इसे हम आसानी से जान सकते हैं वा समझ सकते हैं तो कारिसील पूझी में जो परिवतन के अनुसूची है उससे जो यहाँ पर क्या असा है यह हमने देखा अब्यास पस्टने रोकण प्रवाः विवर्णाद से क्या साह समझाईए रोकण प्रवाः विवर्णाद के प्रमक देश्चों को समझाईए तीसरा कोश प्रवाः विवर्णाद क्या है कारेशील पूंजी में परिवर्तन की अनुसूची से क्या साह समझाईए और अंतिम प्रफटान से जानों प्रेस्टी झाला है